Hi, my name is Niraj Tiwari, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग बात करने वाले हैं सैलरी के बारे में। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आप हमको बताइए कि एक .NET developer की सैलरी कितनी होनी चाहिए आफ्टर फाइव इयर्स। इसी तरह के कुछ और कमेंट थे कि एक react developer की सैलरी कितनी होनी चाहिए आफ्टर थ्री इयर्स। इसी तरीके के कुछ और कमेंट थे कि एक fullstack developer की सैलरी कितनी होनी चाहिए आफ्टर टेन इयर्स। तो आज इन सारे सवालों के जवाब इस वीडियो के थ्रू मैं देने वाला हूं। तो आप मेरे YouTube चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करके, शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए, ऐसा कोई सैलरी का फिक्स जो है आ, मापदंड नहीं है कि अगर आप .NET developer हैं और आपको पाँच साल का experience है तो आपकी सैलरी बीस लाख होनी चाहिए। ऐसा कोई मापदंड नहीं है, क्योंकि जो मेरा experience है, देखिए मैं आ, अपना experience ही यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। जो मेरा experience है, सैलरी जो है टोटल डिपेंड करती है आपके skill set पे। आपको दस ईयर का experience है और आपको कुछ नहीं आता है तो आपकी सैलरी कुछ नहीं होगी। तो सीधा सीधा सवाल है कि जो स्किल है, जैसा स्किल आपका होगा वैसा सैलरी होगा आपका। लेकिन कहीं-कहीं ऐसा होता है कि बजट जो होता है कम होता है, उस केस में आपका स्किल जो है ज्यादा तो है लेकिन सैलरी आपकी कम होती है। तो सिचुएशनल होता है, डिपेंड करता है कि आप किस पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, किस कंपनी में अप्लाई कर रहे हैं, उस जॉब जॉब का बजट क्या है, टाइम क्या चल रहा है। टाइम का मतलब है कि फाइनेंशियल ईयर एंड चल रहा है, फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट चल रहा है। ये सारी चीजें जो है डिपेंड करती है सैलरी पे। अब कैसे करती है, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं। सबसे पहले अगर आप फ्रेशर हैं तो आप फ्रेशर हैं, आप एक .NET developer हैं तो आपकी सैलरी क्या होनी चाहिए। देखिए, फ्रेशर को मान के चलते हैं कि फ्रेशर को बहुत बेसिक चीज आता है, तो तीन से चार लाख का पैकेज अगर नॉर्मल कॉलेज में है तो आपको मिलता है। एक एवरेज बता रहा हूं मैं। कहीं कहीं यही सैलरी पांच से छह लाख होता है अगर थोड़ा अच्छा कॉलेज है, अच्छी कंपनी है, वहां पे थोड़ा सा इंप्रूव करते हैं, थोड़ा सा और अच्छे कॉलेज में अगर जाते हैं तो यही सैलरी सात से आठ लाख होती है। और फ्रेशर में नॉर्मल कॉलेज में अगर आप आईआईटी से नहीं है, अगर आप एनआईटी से नहीं है, तो आपकी जो सैलरी होती है मैक्सिमम होती है टेन लैक्स से, इससे ज़्यादा फ्रेशर को सैलरी नहीं मिलती है। ये डिपेंड करता है कॉलेज वाइज, क्योंकि देखिए पहले आप जो बात कर रहे हैं, मैं अभी जो थ्री से फोर लैक्स से पर ईयर का जो स्टार्टिंग में बता रहा हूँ, पहले ये जो था दो से तीन लाख था, लेकिन जो है लिविंग कॉस्ट थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, इसके वजह से थोड़ा सा ये अभी मार्केट में थोड़ा सा चेंज देखने को मिला है, लेकिन ये वाला जो दो से तीन लाख पर ईयर वाला है वो भी अभी बरकरार है। ये जो पाँच से छह लाख वाला है अधिकतर ये होता है क्योंकि एवरेज कॉलेज बहुत ज़्यादा है हमारे यहाँ, तो ये पाँच से छः लाख, और एवरेज कंपनियां भी बहुत ज़्यादा है तो पाँच से छः लाख, इवन बड़ी बड़ी कंपनियां भी पाँच से छः लाख देती हैं और कहती हैं कि इससे ज़्यादा नहीं दे सकते बिकॉज ट्रेनिंग में जो है कॉस्टिंग ज़्यादा जाने वाली है। ट्रेनिंग कॉस्ट में आपका दो लाख का पर, पर पहले साल दो लाख का कॉस्ट आ रहा है तो जो है आपके सैलरी से ही डिडक्ट करेंगे। तो ये सिचुएशनल होता है, जो फ्रेशर की जो सैलरी होती है यही होती है। और ये दस लाख वाला तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। अगर आप वही आईआईटी से हैं तो आईआईटी से हैं तो आईआईटी वालों का मैं कैसे बताऊं, ये डिपेंड करता है, कभी 20 लाख पर ईयर होता है, किसी का 30 लाख पर ईयर होता है, 50 लाख वाले तो न्यूज में आ जाते हैं, एक करोड़ दो करोड़ वाले की बात छोड़ दीजिए। तो ये टोटली अब आप, आप जो अगर आप अभी तक जो क्वेश्चन पूछ रहे थे कि कितने साल पे कितना आ, कितने साल के एक्सपीरियंस पे कितना सैलरी होना चाहिए, मैं अपने पहले ही पॉइंट में ये बता दिया कि टोटली डिपेंड करता है कि आप जो है किस कॉलेज से हैं, आपका स्किल क्या है, राइट। ये सारी चीजें मैटर करती हैं कि आपकी सैलरी कितनी होनी चाहिए। कोई ऐसा रूल नहीं है कि वन ईयर पे टू लैक्स होगा, टू इयर्स पे फोर लैक्स होगा, थ्री इयर्स पे फाइव लैक्स होगा, ऐसा कोई रूल नहीं है। लेकिन पुराना जो स्टडी कहता है, पुराने जो आ, सर्वे हैं उसके बेसिस पे एक .NET developer के लिए जो स्टडी कहता है, जो सर्वे कहता है, वो ये है कि experience in year multiply with three ये सैलरी होनी चाहिए। लेकिन ये प्रूवन नहीं है, कहीं कहीं ये मल्टीप्लाई विद फोर भी हो जाता है, कहीं कहीं फाइव भी हो जाता है। तो अगर इस तरीके से अगर आप मुझसे पूछेंगे कि नहीं सर आप एक कोई नंबर बताइए, तो मैं यही कहूंगा कि आपको वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो आपकी सैलरी थ्री लैक्स, अगर आपको टू इयर्स का एक्सपीरियंस है तो आपकी salary six lakhs, in case of three years आपकी सैलरी नाइन लैक्स। लेकिन ये वाला पॉइंट भी आपके साथ कैसे कोरिलेट करोगे? अगर आप फ्रेशर हो, आप अच्छे कॉलेज से आ रहे हो, तो आपको टेन लैक्स का पैकेज तो वहीं मिल गया।
ठीक है, अगर टेन लैक्स का पैकेज आपको वही मिल गया तो टू इयर्स पे आपको कितना हो जाएगा, थर्टीन लैक्स, क्योंकि टू इयर्स पे थर्टीन लैक्स, दस लाख तो पहले साल आपका पैकेज है, प्लस दूसरे साल जब आपका अप्रेजल होगा तो उसमें तीन लाख और जोड़ दीजिए, ठीक है, तो ये थर्टीन लैक्स हो गया। तो ये टोटल जो है यहाँ क्या है, सिक्स लैक्स। तो जो भी सैलरी है डिपेंड करता है कि आपका स्किल कैसा है, आप किस कॉलेज से आ रहे हो। इवन बहुत जगह कॉलेज भी नहीं मैटर करता है, टोटली डिपेंड ऑन कि आ, आप कितना अच्छा डेटा स्ट्रक्चर आपको आता है, कितना अच्छा आपको एल्गोरिदम आता है, कितना अच्छा आपको फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी आता है, कितना अच्छा आपको बैक एंड टेक्नोलॉजी आता है। तो ये जो चीजें हैं मैटर करती हैं एक सैलरी के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि .NET developer और react developer और एंगुलर में क्या सैलरी क्या है। जैसे मान लीजिए आपका .NET developer है, ठीक है, फिर आपका react developer है, ठीक है, फिर आपका अगर हम बात करें एंगुलर है, और इसी में आपका फुल स्टैक आता है। पहले समझिए कि .NET में क्या होता है। .NET developer में आपका सर्वर साइड कोड होता है, आपका वेब फॉर्म होता है, आपका बहुत ज़्यादा होता है तो थोड़ा बहुत जावास्क्रिप्ट आता है, ठीक है। रिएक्ट में क्या होता है, रिएक्ट में फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी होता है, जावास्क्रिप्ट होता है और डिफरेंट लाइब्रेरी होती है, ठीक है। एंगुलर में क्या होता है, एंगुलर में भी फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी होता है और जावास्क्रिप्ट होता है और डिफरेंट लाइब्रेरी होती है, ठीक है। लेकिन अगर आप फुल स्टैक की बात करते हैं, फुल स्टैक जो होता है एक कंप्लीट पैकेज होता है। इसमें आपका बैकएंड, बैकएंड का क्या मतलब है, सर्वर साइड, ठीक है। यहाँ पे फ्रंट एंड, फ्रंट एंड का क्या मतलब है, क्लाइंट साइड, रिएक्ट या एंगुलर। यहाँ पे आपका जावास्क्रिप्ट। तो फुल स्टैक जो होता है एक कंप्लीट पैकेज होता है। तो फ्रेशर में आप चाहे जैसे भी जाएं, कभी भी फुल स्टैक की सैलरी ज्यादा होती है। अगर एक एवरेज की बात करें कि वन गुणे थ्री की बात हो रही है .NET की, और वन गुणे थ्री बात हो रही है रिएक्ट की, अगर आप यहीं पे फुल स्टैक है तो ये समझ लीजिए कि वन मल्टीप्लाई विद फोर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको दस साल का experience है जे फुल स्टैक, तो मान के चलिए जो आपकी मिनिमम सैलरी होनी चाहिए चौंतीस लाख रुपए होनी चाहिए। कैसे, तीन से करें तो ये थर्टी लैक्स हो गया, अगर फोर से करें तो ये फोर्टी लैक्स हो गया। तो एक एवरेज ले लीजिए थर्टी और फोर्टी के बीच में थर्टी फोर या थर्टी फाइव लैक्स होगा टेन ईयर्स के बाद। लेकिन अगर आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं, गुड कॉलेज से आते हैं, और बार बार मैं अपने वीडियो में कहता हूं कि आपका डेटा स्ट्रक्चर अच्छा है। अगर आपका डेटा स्ट्रक्चर अच्छा है तो आप बड़ी कंपनी में जाएंगे। आप कहां जाएंगे? आप अमेजन में जाएंगे, आप एडोबी में जाएंगे, आप नेटफ्लिक्स में जाएंगे, आप डिफरेंट डिफरेंट जो ए लेवल की कंपनियां हैं, टायर वन की कंपनियां हैं, वहां जाएंगे। तो यहां जो है दस साल के एक्सपीरियंस पे आपका सैलरी पचास लाख भी हो सकता है, साठ लाख भी हो सकता है। तो अगर आप किसी भी मिथ में हैं कि ईयर वाइज कोई सैलरी होती है किसी भी टेक्नोलॉजी पे, तो इसमें ये जो है पूरी बात आपकी गलत है। ये जो सैलरी होती है टोटल और टोटल डिपेंड करती है स्किल पे। अगर आप एज ए software developer काम कर रहे हैं, आपको अपनी सैलरी बढ़ानी है, तो मैं बार बार कहता हूं कि डेटा स्ट्रक्चर पढ़ लीजिए, एल्गोरिदम पढ़ लीजिए। आपकी सैलरी अगर अभी दस लाख रुपया है तो आगे चल के छह महीने बाद जब आपको इस डेटा स्ट्रक्चर, आपको एल्गोरिदम के कमांड हो जाएगा, तो आपकी जो सैलरी दस लाख रुपया है छह महीने में तीस लाख हो सकती है। तो सैलरी का जो टेंशन है आप छोड़ दीजिए, आप जो है अपने स्टडी पे फोकस करिए, आप जो है अपने कॉन्सेप्ट पे फोकस करिए। हाँ ठीक है, अगर आपको रिएक्ट जेएस आता है तो दस लाख जो सैलरी है पंद्रह लाख हो सकता है, लेकिन पचास लाख नहीं हो सकता। इसके लिए आपको क्या आना चाहिए? डीएस डेटा स्ट्रक्चर, एल्गोरिदम आना चाहिए। इसके लिए आपको सिस्टम डिजाइन आना चाहिए। तो अगर आपको अपना सैलरी इंक्रीज करना है तो आप जो है थोड़ा सा फोकस करिए कॉन्सेप्ट लेवल पे, आप फोकस करिए सिस्टम डिजाइन पे, आप फोकस करिए डेटा स्ट्रक्चर पे, आप फोकस करिए एल्गोरिदम पे। बहुत सारे साइट्स हैं जहां पे आप प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। आपको तो देखिए डेटा स्ट्रक्चर में भी आपको बहुत कम लेवल से शुरू करने की जरूरत होती है, आपको प्रोग्राम से शुरू करना होता है, फिर आप जो है वहां पे डेटा स्ट्रक्चर में एरे पढ़ते हैं, आप वहां पे एरे लिस्ट पढ़ते हैं, वहां पे आप first in first out concept पढ़ते हैं, वहां पे आप last in first out concept पढ़ते हैं। तो वहां जो है डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट होते हैं, तो आप वहां जाइए, डेटा स्ट्रक्चर को सीखिए, बहुत सारे साइट्स हैं, आप पढ़िए, आपकी ये जो सैलरी की चिंता है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। मैं रियल एक्सपीरियंस बता रहा हूं आपको। अब आते हैं एंगुलर की। एंगुलर हो या रिएक्ट हो, बहुत माइनर सा फर्क है। एंगुलर पे पर ईयर की सैलरी अगर मान के चलिए कि दस साल पे आपको पच्चीस लाख मिल रहा है, तो रिएक्ट में वो अट्ठाईस लाख मिलेगा। अगर .NET Developer हैं तो मान के चलिए कि वो भी जो है दस साल पे बाईस के आसपास मिलेगा। लेकिन अगर आपको ये सब आता है तो ये सैलरी आपकी तीस लाख हो सकती है। Full stack as a full stack की बात करते हैं। तो मुझे लगता है कि मैंने बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया है सैलरी से रिलेटेड कि सैलरी कैसे बढ़ाना है, सैलरी कितनी होनी चाहिए। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you.